फॉरगेटिंग या भूलना। तो ये एक बहुत ही नेचुरल चीज़ है। जब भी हम लॉन्ग टर्म मेमोरी की बात करते हैं या लंबे समय तक जो हमारे दिमाग में मेमोरी बैठी है उसके बारे में अगर हम चित्रण करते हैं तो ऐसा माना जाता है कि पहले नौ घंटे में आप सबसे ज़्यादा भूलते हो जो भी आपने पढ़ा है, समझा है, सुना है। साढ़े तीन दिन के आसपास आपको सिर्फ पच्चीस प्रतिशत ध्यान रहेगा जो आपने सुना था, पढ़ा था, देखा था। तो ये जो भूलने की घटना है ये तीन वजह से हो सकती है। पहला है Trace Decay. Trace Decay का मतलब है क्योंकि ये चीज़ आपके बहुत समय तक काम में नहीं आई है, आप उसको धीरे-धीरे भूलने लगे हैं। दूसरा है Interference और तीसरा है Retrieval Failure. Retrieval Failure मतलब आपको याद तो है पर याद नहीं आ रहा। तो जब आपको एग्ज़ाम में लिखना है तो क्या होता है, अरे पता तो है क्या आएगा पर समझ में नहीं आ रहा लिखना क्या है, तो वो हो गया Retrieval Failure. फिर होता है Interference. Interference दो तरीके से होता है, प्रोएक्टिव Interference और रेट्रोएक्टिव Interference. दोनों में अंतर क्या है? प्रोएक्टिव Interference का मतलब होता है मूविंग फॉरवर्ड, मतलब पीछे की चीज़ें जो आपने याद की थी वो आपकी मेमोरी में इंटरफियर कर रही है। मतलब जैसे मैंने पहले अगर इंग्लिश याद की है और अब मैं फ्रेंच सीख रही हूँ तो वो इंग्लिश जो है मेरे फ्रेंच सीखने में अवरोधक है, तो ये हो गया प्रोएक्टिव Interference. दूसरा होता है रेट्रोएक्टिव Interference, जिसका मतलब ये है कि फ्रेंच सीख चुके हैं, अंग्रेज़ी सीख रहे हैं, तो जो ये अंग्रेज़ी है ये पुरानी फ्रेंच में बाधक बन रही है। तो ये होता है जो न्यू लर्निंग है वो आपकी इंटरफियर कर रही है, तो उसको हम बोलते हैं रेट्रोएक्टिव। रेट्रोएक्टिव का मतलब होता है मूविंग बैकवर्ड और प्रोएक्टिव का मतलब होता है मूविंग फॉरवर्ड। बहुत ही बेसिक शब्दावली है जो हमने फॉरगेटिंग की कक्षा में और अलग से डिटेल में डिस्कस की है। अब क्योंकि हर व्यक्ति जो याद कर रहा है वो निश्चित तौर पे भूलेगा तो सही, तो किस तरीके से हम उस भूलने की दर को कम कर सकते हैं?